अब हम बात करेंगे capacity reactance के बारे में capacity reactance के बारे में सर अब यह capacity reactance क्या है इसको लेटर बच्चों में x c से दिखाऊंगा जब भी यह word आया ना reactance reactance is shown by letter capital x अब capacity reactance है that's why the letter c अब capacity reactance का picture में आता है जब भी आपके circuit में एक capacitor हो और उसे purely ac supply अगर आप connect करते हो this is your ac supply और यह capacitor c तो यहाँ पे जो opposition offered करेगा यह capacitor इस ac को उसे कहा जाता है capacity reactance जैसे कि आपका resistance current को oppose करता है उसी तरीके से बच्चों capacitor change in voltage को oppose करता है ठीक है कैसे oppose करता है change in voltage को तो यहाँ पे जो आपका xc है इसका formula आता है 1 upon omega times c तो यहाँ पे बच्चों omega की value क्या होती है 2 pi f into c तो सबसे पहले इसका unit बता दू बच्चों कोई भी reactance हो भूरे वो inductive हो या capacity हो उसका unit मैंने क्या बताया था उसके बाद अब मैं यही xc की value dc और एक बार ac के लिए निकालूंगा अब dc के case में मुझे पता है frequency कितनी होती है 0 ac के case में frequency 0 नहीं होती तो सर्फ कितनी होती है वो भी बच्चों standard नहीं है मतलब इंडिया में इसकी value frequency की value 50 है लेकिर हर जगा 500 ऐसा कुछ नहीं है ठीक है तो ac frequency की value सिर्फ 0 नहीं होती यह आवलको कितनी होती हो तो हम पे नहीं depend वो circuit बनाने वाला कितने frequency भी बना सकता है अगर मैं frequency की value 0 डाल दू तो यहाँ पे xc xc की value क्या है this is your 2 pi f into c तो f की value अगर मैं 0 डाल दू तो यह कितना हो जाएगा 1 upon 0 this is your xc तो 1 upon 0 is infinite एनि कि आपका capacity reactance infinite हो जाता है कि कुछ supply के लिए dc supply के लिए अगर वो infinite reactance दे रहा है मतलब कि वहाँ पे circuit open हो जाता है एनि कि आपका capacitor dc supply के लिए open circuit react करता है तो यह होगे point xc के बात रही ac के case में ठीक है तो ac के case में opposition कुछ ना कुछ रहेगा infinite ने रहेगा एक finite value आएगी ठीक है और यहाँ पे dc के case में frequency 0 होने के वज़ा से xc कितना हो गया xc हो गया आपका infinite clear तो यही simple से point है xc के बारे में इससे ज़्यादा तो इसमें नहीं पूछेंगे जो भी topic रहेंगे मैं आगे की lectures में govern करवा के दिदूंगा कितना है